नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। तो दोस्तों, अगर हम भारतीय रेलवे की बात करें तो एक सबसे बड़ी बॉटलनेक बताई जाती है, वो है इसका सेफ्टी रिकॉर्ड। कहीं ना कहीं हमारा जो सेफ्टी रिकॉर्ड है, हालांकि अब थोड़ा इंप्रूव कर रहा है, पर फिर भी अभी भी हम जापान या फिर यूरोपियन देशों की तुलना में अगर भारत की बात करें तो आज भी हम काफी पीछे हैं। तो इसी को ध्यान में रखते हुए भारतीय रेलवे Kavach Technology का इस्तेमाल करने वाली है और ये Kavach Technology बताई जा रही है, इसकी जो एफिकेसी है, जो इफेक्टिव है ये, अगर हम इसकी हम बात करें तो इसकी फेलियर की संभावना दस हजार साल में महज एक होगी, यानी इसको एक बार चूकने में करीबन दस हजार साल लगेंगे या फिर दस हजार साल में ये एक बार चूकेगा। तो काफी हाईली आप देखें तो इफेक्टिव है। और क्या है ये Kavach Technology, इसकी हम बात करेंगे और साथ ही साथ इसको कहां पे डिप्लॉय किया जाएगा, टेक्नोलॉजिकली क्या है, तो इन सारे एस्पेक्ट्स पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो न्यूज में क्या है, इन न्यूज में जैसा आप देख सकते हैं indian railways को Kavach Technology के द्वारा कवर किया जाएगा और काफी बड़े इलाके में इसको डिप्लॉय किया जाएगा। और कहा जा रहा है इस साल के अंत तक, इस फाइनेंशियल ईयर के अंत तक दो हज़ार kilometre rail network Kavach technology से कवर कर ली जाएगी, ऐसा निर्मला सीतारमन जी ने दावा दिया है। तो दोस्तों, मेरा नाम Kinjal Choudhary है और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Pathfinder पर। आप लेक्चर के पीडीएफ को चाहे तो डाउनलोड कर सकते हैं, उसके लिए इस टेलीग्राम चैनल पर जाएं, वहां पर आपको पीडीएफ लिंक्स मिल जाएंगे। तो आइए रेलवे Kavach Technology की बात कर लेते हैं। तो न्यूज में है दोस्तों, निर्मला सीतारमन जी ने दावा दिया, दावा किया है कि दो हज़ार kilometre rail network Kavach technology के द्वारा कवर की जाएगी बाई 2022-2023। तो Kavach Technology है क्या? ये एक एंटी कोलिजन डिवाइस नेटवर्क है जो कि मेड इन इंडिया टेक्नोलॉजी है एंड स्वदेशी है और इसका उद्देश्य है भारत में जीरो एक्सीडेंट होना। तो दोस्तों, Kavach Technology की अगर हम बात करें ये कितना एक्यूरेट है, तो इसकी सेफ्टी इंटीग्रेटेड लेवल फोर की रेटिंग है। तो safety integrated safety integrity level अगर आप देखें तो ये सर्टिफिकेशन है, इसका सर्टिफिकेशन लेवल वन होता है, टू होता है, थ्री होता है, फोर होता है। आप जैसा देख सकते हैं जैसे जैसे आप ऊपर जाते जा रहे हैं फेलियर की प्रोबेबिलिटी कम होती जा रही है। तो एस I L four का मतलब है कि फेलियर की probability ten ten to the power minus five से लेकर ten to the power minus four है। यानी कि सरल भाषा में कहें तो दस हजार साल में एक बार इसकी फेलियर की संभावना होगी। तो सेफ्टी इंटीग्रिटी लेवल फोर है, यानी बहुत ज्यादा सिक्योर टेक्नोलॉजी है। और अगर हम टेक्नोलॉजी की बात करें तो ये करता क्या है, तो दोस्तों ये टेक्नोलॉजी जिन ट्रैक्स में और ट्रेन में डिप्लॉयड है, वो ट्रेन्स अगर सेम पटरी पर, यदि सेम पटरी पर दो ट्रेन आ रहे हों आमने सामने से या एक के पीछे कैसे भी जा रहे हो, तो इस दौरान ये टेक्नोलॉजी पहले ही नोटिस कर लेगी कि दो ट्रेन है, सेम पटरी में है और कोलिजन होने वाला है। और हो सकता है इंसानी चूक हो जाए, मैनुअल एरर हो जाए, उसके बावजूद ये टेक्नोलॉजी खुद पकड़ लेगी कि इस ट्रेन में जल्द ही थोड़े देर में हो सकता है कि कोलिजन हो जाए, तो ये पहले ही ट्रेन में ब्रेक लगा देगी। तो इस प्रकार का ऑटोमेटिक टेक्नोलॉजी है जो कि ट्रेन्स को हॉल्ट कर देगा और कोलिजन होने से बचाएगा।
तो रेलवे Kavach Technology की बात करें अगर हम टेक्नोलॉजी के लेवल पर क्या है, तो मुख्यतः इसमें आरएफआईडी टैग्स का बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया गया है। ट्रेन में इस प्रकार से आरएफआईडी रीडर्स होते हैं और साथ ही साथ पटरियों पे, उन पटरियों पे आरएफआईडी टैग्स लगाए जाते हैं। तो ट्रेन जहां से गुजर रही है वो टैग्स को पकड़ते हुए, टच करते हुए जाती है तो पता चल जाता है ट्रेन की लोकेशन क्या है। और कॉन्स्टेंटली कम्युनिकेशन भी हो रहा है, आप देख सकते हैं रेडियो कम्युनिकेशन होता है। स्टेशन में भी ऐसा ही ट्रेन कोलिजन अवॉइडेंस सिस्टम का एक सेटअप लगा रहता है जो कि स्टेशन कवच कहेंगे। तो ट्रेन कंटिन्यूअसली रेडियो कम्युनिकेशन के माध्यम से स्टेशन कवच से कम्युनिकेट भी करती रहती है और वहीं से इसको सिग्नलिंग स्टेटस मिल जाता है और मूवमेंट अथॉरिटी मिलती है। और क्योंकि सारे ट्रेन इस रीजन में इसी स्टेशन कवच से बात कर रहे हैं तो सारे ट्रेन का क्या लोकेशन है इसको पता रहता है। तो यहीं से सेंट्रली सिग्नलिंग स्टेटस आता रहता है ट्रेन को और आगे बढ़ना है या रुकना है इसकी अथॉरिटी आती रहती है। तो मूवमेंट अथॉरिटी भी ट्रेन्स को इसी स्टेशन TCAS से मिलता है। तो एग्जाम के और एग्जाम के पर्सपेक्टिव में अगर मैं आपसे पूछूं क्या इसमें आपको याद रखना है, तो आप याद रखिएगा कि इसमें आरएफआईडी का इस्तेमाल किया जा रहा है, रेडियो कम्युनिकेशन का इस्तेमाल किया जा रहा है, इसके सिवा जीपीएस टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। तो ये सारे टेक्नोलॉजी इसमें इस्तेमाल हो रहे हैं। तो रेलवे Kavach Technology अगर हम कहें तो ये क्या है, इंडिजिनस टेक्नोलॉजी है, भारतीय है, स्वदेशी है। और जो लॉन्ग टर्म गोल अगर हम देखें तो वो है कि भारत में जो इंटायर हाई डेंसिटी नेटवर्क है, हाई यूटिलाइज नेटवर्क है, जो कि करीबन 24,000 किलोमीटर का रूट है, तो उसमें Kavach Technology को डिप्लॉय कर देना है उन पटरियों पर भी और उनमें चलने वाली ट्रेन्स पर भी। तो इसकी लागत आएगी करीबन 25,000 करोड़। और जो मुख्यतः इलाके इसमें आप देखें तो वो होने वाले हैं गोल्डन क्वाड्रिलेटरल। तो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल वाला ये जो रूट आप देख रहे हैं और साथ ही साथ इनका जो डायगोनल रूट है, ये जो डायगोनल्स हैं और साथ साथ ये जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल रूट है, इनमें Kavach Technology को डिप्लॉय किया जाएगा। तो दोस्तों कहा जा रहा है कि ये जो टेक्नोलॉजी है काफी ज्यादा जान माल का नुकसान को कम कर देगी और साथ ही साथ ट्रेन्स क्योंकि अब ये हाई स्पीड पर चल पाएंगी एंड मैनुअल एरर की गुंजाइश भी कम है, तो ऑटोमेटिकली स्पीड पकड़ भी पाएंगी, रुक भी पाएंगी। तो इससे जो ट्रैक्स हैं उनका जो थ्रूपुट है यानी जो यूटिलाइजेशन रेट है वो काफी ज्यादा इंक्रीज कर जाएगा। तो जो लॉजिस्टिक है हमारे देश का वो काफी इंप्रूव कर जाएगा। तो दोस्तों ये जो, ये जो नेटवर्क आपने देखा गोल्डन क्वाड्रिलेटरल का डायगोनल और साइड्स जो आप देख रहे हैं, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट इलाके हैं क्योंकि सबसे ज्यादा पैसेंजर मूवमेंट इन्हीं के थ्रू होता है। और साथ साथ गुड्स की बात करें तो iron ore, coal, food grains इसी से मूव करते हैं। तो इंडस्ट्रियल एक्टिविटी एंड लॉजिस्टिक्स दोनों को ही काफी मजबूत करेगा Kavach Technology. तो करेंटली अगर हम बात करें ट्रेन कोलिजन अवॉइडेंस सिस्टम जिसका नाम कवच रखा गया है, ये इस वक्त पायलट प्रोजेक्ट एक इंस्टॉल किया गया है हैदराबाद के पास में। करीबन 600 किलोमीटर का रूट Kavach Technology से इस वक्त कवर्ड है और इस साल के अंत तक कहा जा रहा है, जैसा निर्मला सीतारमन जी ने दावा दिया है, 2000 किलोमीटर का रेल नेटवर्क कवर हो जाएगा। तो दोस्तों अच्छी बात क्या है, ये पूर्णतः स्वदेशी है, मेक इन इंडिया है और काफ़ी ज़्यादा इसका एक्सपोर्ट पोटेंशियल भी है। कहा जा रहा है कि जल्द ही भारत इसको एक्सपोर्ट भी करेगी ओवरसीज रेल सेक्टर में। इसमें कुछ एडिशनल फीचर्स भी डाले जाएंगे सो that ये Kavach Technology ग्लोबल स्टैंडर्ड्स को मीट करने लगे। तो काफ़ी ज़्यादा भारत के लिए ये गर्व की भी बात है और फॉरेन एक्सचेंज कमाना भी इससे पॉसिबल हो सकता है। दोस्तों आज की क्लास पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और Pathfinder चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब ज़रूर कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। जल्दी से जाएं, जाके बेल आइकन दबाएं सो that आप हमारे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। इसके सिवा दोस्तों आपको कहना चाहूँगा एक अच्छी न्यूज़ है, अनलॉक 20 यानी कि 20% डिस्काउंट ऑन Unacademy सब्सक्रिप्शन आपको हम दे रहे हैं और ये एक्सटेंड कर दिया गया है आप लोगों के डिमांड में फरवरी 2 तक, यानी 2 फरवरी तक 20% ऑफ है। आपको कोड क्या यूज करना है, KC10। इसके सिवा दोस्तों combat previous year question special combat हम रन कर रहे हैं, तो जल्दी से जाएं KC10 code से इसमें एनरोल करें। फ्री मेगा टेस्ट सीरीज है UPSC CSE के लिए, आप देख सकते हैं हिंदू अखबार से जो भी रिलेटेड न्यूज है, science and tech, medieval history, economics, ancient history, CSAT, ये सब आपको मिल रहा है। जाएं जाके, और नए ऑप्शनल चैनल्स भी हम स्टार्ट करने वाले हैं, आप लोगों ने जैसा कहा है उसको ध्यान में रखते हुए। साथ साथ दोस्तों आइकनिक सब्सक्रिप्शन का बेनिफिट आप ले सकते हैं, one to one live mentoring है, स्टडी प्लानर है, ओपन हाउस विद एजुकेटर्स भी होगा। आज भी ओपन हाउस बहुत सारा होने वाला है, तो Unacademy प्लेटफॉर्म पर जाएं और वहां पर स्टे ट्यून्ड। इसके सिवा दोस्तों KC10 code का इस्तेमाल करेंगे तो एक साल की सब्सक्रिप्शन की जो कीमत है 46,791 में मिलेगी और 2 फरवरी तक आपको स्पेशल डिस्काउंट में, स्पेशल ऑफर में भी मिलेगा। साथ साथ आइकनिक सब्सक्रिप्शन की एक साल की कीमत 67,041 है, 2 फरवरी तक और कम होने वाला है और डिस्काउंट आपको मिलेगा, तो जल्दी से जाएं जाके इसका बेनिफिट उठा लें, 2 फरवरी तक ही है। और जो ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन है उसकी कीमत है एक साल की 24,750 रुपये। एंड UPSC CSE बैचेस हैं, सेकेंड फरवरी से स्टार्ट हो रहे हैं, तो आप देख सकते हैं हिंदी बैच है, इंग्लिश बैच है, बाइलिंगुअल बैच है, 1 ईयर बैच है, 2 ईयर बैचेस हैं, 20 बुक्स आपको मिलेंगे। और साथ ही साथ आप देखें 1 year and above GS combo subscription के साथ आपको बुक्स हम फ्री में प्रोवाइड कर रहे हैं। तो thank you so much for joining and have a great day.